बजन सहिता अध्याय पांच हे यहोवा मेरे वचनों पर कान लगा मेरे कराने की ओर ध्यान लगा हे मेरे राचा हे मेरे परमेश्वर मेरी दुहाई पर ध्यान दे क्योंकि मैं तुझे से प्रार्थना करता हूं हे यहुआ भोर को मेरी वाड़ी तुझे सुनाई देगी मैं भोर को प्रार्तना करके तेरी बाट जो हुँगा क्योंकि तु ऐसा इश्वर नहीं जो दुष्टता से प्रसन हो बुराई तेरे साथ नहीं रह सकती घमंडी तेरे सम्मुख खड़े होने ना पाएंगे तुझे सब अनर्थकारियों से गिर्णा है तु उनको जो जो जूट बोलते हैं नश्ट करेगा यहुआ तो हत्यारे और छली मनुष्य से गिर्णा करता है परन्तु मैं तो तेरी अपार करुणा के काराण तेरे भावन में आऊंगा मैं तेरा भैमान कर तेरे पवित्र मंदिर के ओर दंडवत करूंगा हे यहुआ मेरे सत्रों के कारण अपने धर्म के मार्ग में मेरी अगवाई कर मेरे आगे-ागे अपने सीधे मार्ग को दिखा क्योंकि उनके मुव में कोई सचाई नहीं उनके मन में निरी दुष्टता है उनका गला खुली हुई कप्ड है वे अपने जीब से चिकनी चुपड़ी बाते करते हैं हे परमेश्वर तो उनको दोसी ठहरा वे अपने ही युक्तियों से आप ही गिर जाएं उनको उनके अपराधों की अधिकाई के कारण निकाल बाहर कर क्योंकि उन्होंने तुझसे बलवा किया है परन्तु जितने तुझ पर भरोसा रखते हैं वे सब आनंद करें वे सरवधा उन्चे स्वर से घाते रहें क्योंकि तु उनकी रच्छा करता है और जो तेरे नाम के प्रेमी है तुझ में प्रफुलित हूँ क्योंकि तु धर्मी को आसीस देगा हे यहोवा तु उसको अपने अनुग्रह रूपी ढाल से घेरे रहेगा आमीन